आज हम आर्ट एंड कल्चर के अंडर जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है फेस्टिवल्स ओफ नॉर्थ एस्ट इंडिया फेरन फेस्टिवल इस चप्टे का लास्ट टॉपिक है ये मतलब जो हमारा नॉर्थ इस्ट इंडिया है वहाँ पे कौन-कौन से त्योहार मनाये जाते हैं वो हमें बढ़ना है ठीक है तो जल्दी से निकालें अपना पेपर पैन एंकरी वीडियो के साथ में ही अपनी नॉट्स मेकिंग स्टार्ट हर एक फेस्टिवल का नाम पढ़ेंगे थोड़ा सा उसके बारे में पढ़ेंगे ज्यादा लेंधी वीडियो को हम नहीं बनाएंगे फर्स्ट हमारा जो फेस्टिवल है वो है सागा दावा सिक्के में मनाया जाता है वहाँ पे जो बुद्धिस्ट कॉमिनिटी रहती है उनके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है फुल मून दे फुल मून दे क्या होता है पुर्ने वाँ जिस दिन पूरा आपको आस्मान में चांद दिखाई देता है है ना तो उस दिन ही ये festival मनाया जाता है called as the month of merits month of merits इसे कहते है जिस दिन ही festival आता है उस पूरे महीने को to commemorate the birth, enlightenment and death of Buddha महात्मा बुथ्थे, गौत्म बुथ्थे उनके birth, enlightenment, death, इन चीज़े को commemorate करने के लिए ये दिन मनाया जाता है festival तो ज्यादा नहीं month of merits देख लिया बाकि सागा दावा सिक्के में मनाया जाता है Buddhist community, यानि बौत धर्म के जो लोग है उनका ये festival है next आता है Lusong festival ये भी सिक्के में मनाया जाता है सिक्के में is new year अब देखे हमने से पहले पढ़ा था कि सिक्क new year क्या है हौला मुहला है ना और सिंधी ये new year भी पढ़ा था चेती चंद है ना तो अब ये सिक्के में is new year है Lusong festival आगे चलते हैं बीहू festival यहाँ पे mentioned है तो बीहू festival कहां मनाया जाता है असाम में असाम चायपती के लिए बहुत famous है है ना असामीज new year भी बीहू को कहते है सिक्कमीज हो गया Lusong festival असामीज हो गया बीहू festival है ना अब बीहू ये जो festival है भी तीन तरह को आता है बोहाग और रंगोली बीहू काती और कंगोली बीहू माग और भोगाली बीहू ठीक है अब देखे इतना depth में नहीं आता बट असामीज new year है सिक्कमीज new year है December में में मनाया जाता है तो यहां से question आ सकता है ठीक है बाकि मैंने कोशिश किये कि कम से कम यहां पर मैं include करूँ चीजें तक कि boring ना हो next आता है हॉन्बिल festival कहां मनाया जाता है नागा लेंड में यह एक agricultural festival है mainly जो नागा ट्राइब से मुई से मनाती है तो हॉन्बिल नागा लेंड यह थो हम current affairs में भी पढ़ते रहते हैं next है खाची पूजा त्रिपूरा फिर है चीर ओबा फेस्टीवल मनिपूर New Year according to मनिपूरी ट्राइब्स मनिपूरी ट्राइब्स के हिसाब से New Year यह है चिरोबा फेस्टीवल 7th हमारा आता है वांगला फेस्टीवल कहां मनाया जाता है मेघाल्य में It indicates beginning of winter सरदिया आ रही है उसकी शुरुआत यह इंडिकेट करता है और जो गारो, खैसी, जन्तिया यह मने पढ़ाया आपको कि मेघाले में यह ट्राइब्स पाई जाती है तो जो गारो ट्राइब है उनके द्वारा मेघाले में वांगला फेस्टीवल मनाया जाता है तो यहाँ पे हमने पड़े देखी बट फिर रटने वाली बात हो जाएगी है ना? तो चलिए फर्स पेस्ट पेस्ट अभी टॉपिक नहीं हुआ है अभी हमें और भी कुछ फेस्टीवल्स पढ़ने है तो थोड़ा सा पेशन्स बना के रखे वीडियो के साथ में नोट्स बनाते रहीं अचलिए सीदे चलते हैं अपने नेक्सट पेस के तरफ आज का हमारा इर्थ पॉइंट है कांग चिंगबा मनिपूर में मनाया जाता है वन ओफ दे बिगिस्ट हिंदू फेस्टीवल्स पनाया जाते हो उनमें सबसे बड़ा यह है विसे हिंदू फेस्टीवल्स कम ही मनाया जाते हैं उससाइट है नेक्स्ट आता है अंबुबाची मेला असाम कुहार्टी में मनाया जाता है इंदी प्रिमिसेस ऑफ कमाख्या टैंपल कमाख्या मंदिर है जो वहाँ पे उसके मतलब परिशन में यह मनाया जाता है मेला अंबुबाची मेला असाम कांग चिंगबा मनीपूर नेक्स्ट आता है सेक्रनी फेस्टीवल नागरेंड में फैं में अंगामी ट्राइब के त्वारा मनाया जाता है कोस्टन्स ना इस तरह से आता है यह tribe कौन सा फेर celebrate करती है, कौन सा festival celebrate करती है है ना next आता है Majoli festival Asam में है, December में मनाया जाता है Dhri festival Arunachal Pradesh में Appa Tani tribe के द्वारा मनाया जाता है and Loui Nagai Neer festival Nagaland में Nagar tribe के द्वारा मनाया जाता है ठीक है, तो मैंने minimum content रखने की कोशिश की है, but quality content आपको provide करवाने की कोशिश की है तो अब आप लोग मुझे comment section में बताएं कि वीडियो कैसा लगा, आपने notes बनाई या नहीं बनाई और वीडियो पसंद आए तो like ज़रूर कीजएगा चैनल को भी subscribe करें, so that मैं जसे को वीडियो upload करूँ, सबसे पहले notification आपके पास पहुंचें, plus जो भी आपके friends हैं, जो भी government examinations के लिए prepare कर रहे हैं, उनके साथ भी मैं चैनल का link ज़रूर share करें, so that in handwritten notes का उन्हें भी कुछ फाइदा हो सके तो चलिए friends, आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे next video में so that's it and see you soon